Hello guys, welcome back to my channel, myself Archana, my simple parlour blog channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। सो गाइस, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी threading वीडियो, वो भी mature skin पे। तो चलिए वीडियो फटाफट से स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, मेरे जो क्लाइंट है उनके eyebrow बहुत ही ज़्यादा लाइट है, थिन है, आप लोग देख ही सकते हैं। तो आप लोग अच्छे से देखिए मैं कैसे eyebrow को शेप देती हूँ। और गाइस, mature skin पे जब eyebrow बनाते हैं बहुत ही ज़्यादा ध्यान से बनाना होता है, क्योंकि स्किन बहुत ही ज़्यादा लूज़ हो जाते हैं और कटने का चांस भी बहुत ज़्यादा होता है, इसीलिए आपको बहुत ही ध्यान से करना होगा। ओके गाइस, तो अभी मैं नीचे से स्टार्ट कर रही हूँ eyebrow बनाना। तो जितना भी एक्स्ट्रा है उसे मैं क्लीन करते हुए शेप देते हुए जाऊंगी। इनके जो eyebrows है बहुत ही ज़्यादा थिन है, तो मैं कोशिश करूंगी जो भी एक्स्ट्रा है उसे उठाऊंगी और धीरे धीरे शेप देते हुए जाऊंगी। गाइस, आप लोग वीडियो को अच्छे से देखिएगा, बिल्कुल स्किप मत करिएगा। बहुत ही ज़्यादा नॉलेजेबल वीडियो है, आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा होगा, तो वीडियो पूरा लास्ट तक देखिएगा गाइस। mature skin पे गाइस आप जब eyebrow बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा ध्यान से बनाना होगा, क्योंकि इनके जो स्किन बहुत ही ज़्यादा लूज़ हो जाते हैं एज के साथ साथ। तो आपको इस बात का ध्यान देना है कि eyebrow तो शेप देंगे लेकिन स्किन कटना बिल्कुल नहीं चाहिए। तो आप बहुत ही ज़्यादा ध्यान से करेंगे, क्लाइंट से बोलेंगे कि आप ऊपर और नीचे बहुत ही अच्छे से खींच के पकड़ लो। इससे क्या होगा गाइस, जब आप थ्रेड चलाएंगे तब सिर्फ हेयर ही निकलेगा, हेयर के साथ स्किन बिल्कुल नहीं निकलेगा गाइस। तो आपको ये सब बात का ध्यान रखना है बहुत ही ज़्यादा। mature skin पे तो बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना है। I hope आप लोग मेरी बातों को अच्छे से समझ गए होंगे। सो गाइस, अभी मैं ऊपर की तरफ करूँगी, ऊपर की तरफ शेप दूंगी। ऊपर हमें ज़्यादा नहीं उठाना है, बस जो भी एक्स्ट्रा दिख रहा है उसे मैं क्लीन करूंगी, जो भी अनइवन है उसे क्लीन करूंगी, क्योंकि हमें ऊपर ज़्यादा उठाना नहीं होता है गाइस। बस जो भी है अनइवन उसे हम क्लीन करेंगे और इसी से हो जाएगा। और गाइस, पीछे जो चेयर दिख रहे हैं उसे इग्नोर करिएगा प्लीज़, क्योंकि क्लाइंट के साथ जो बच्चे आते हैं वो ये सब शैतानी करते हैं, तो प्लीज़ उसे इग्नोर करिएगा। तो देखिए अभी मैं फोरहेड भी क्लीन करूंगी, मेरे क्लाइंट को फोरहेड भी क्लीन करना है तो उसे भी मैं क्लीन करूंगी। सो गाइस, फोरहेड को क्लीन करने के लिए मैं क्लाइंट को बोलूंगी कि आप अच्छे से आई बॉल के यहाँ पे पकड़ लीजिए। इससे क्या होगा, फोरहेड फैल जाएगा, अच्छे से टेंशन क्रिएट होगा, तो हमें फोरहेड क्लीन करने में बहुत ही ज़्यादा आसानी होगा गाइस। तो आपको भी इन सब छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखना है। ओके गाइस, अभी मैं दूसरे साइड का हेयर निकालूंगी, मतलब दूसरे साइड की eyebrow बनाऊंगी। जब तक मैं दूसरे साइड की eyebrow बनाती हूँ गाइस, तब तक आप इस वीडियो को अभी लाइक कर दो और मेरे चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर दो गाइस। आप लोगों के लिए मैं हमेशा ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो लाती हूँ और लाती रहूँगी। प्लीज़ आप लोग भी मेरे चैनल को सपोर्ट करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि सबके पास इस वीडियो पहुँचे और सबको हेल्प मिले गाइस। ओके, तो देखिए मैं अभी दूसरे साइड की eyebrow बनाऊंगी, सेम तरीके से बनाऊंगी गाइस, जैसे मैं दूसरे साइड की बनाई हूँ सेम तरीके से बनाऊंगी। देखिए मैंने क्लाइंट को अच्छे से दोनों मतलब ऊपर नीचे पकड़ा दिया है, कितने अच्छे से पकड़े हैं गाइस, बहुत ही ज़्यादा क्यूट थी आंटी। तो मैं इनकी eyebrow बहुत ही अच्छे से बना दी हूँ और ये बहुत खुश हो गई थी eyebrow का शेप देख के। तो अच्छे से इनका eyebrow बनाती हूँ, आप लोग ध्यान से देखिए मैं कैसे कर रही हूँ। नीचे जो भी एक्स्ट्रा दिख रहा है आपको गाइस, बस मैं वही क्लीन करूँगी और जो भी अनइवन दिख रहा है लाइन में बस उसे मैं हटाऊँगी, बस इसी से हो जाएगा। ज़्यादा कुछ नहीं करना है छेड़छाड़, क्योंकि eyebrow पहले से ही बहुत ही ज़्यादा कम है, तो ज़्यादा उठाऊंगी तो पतला हो जाएगा, अच्छा नहीं लगेगा, अचानक से एकदम अलग सा लुक आ जाएगा। इसीलिए मैं पूरा कोशिश की हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा मैं मोटा रखने की कोशिश की हूँ। आप लोग अच्छे से देखिए और देख देख ही सकते हैं कि स्किन बहुत ही ज़्यादा लूज़ हो गए हैं, तो इसीलिए मैंने उनको बोल रही हूँ आप इधर पकड़ो उधर पकड़ो, इससे क्या होगा कि स्किन बिल्कुल नहीं कटेगा। ये हमारे हाथ में है कि क्लाइंट को कोई भी नुकसान ना पहुँचे। ओके गाइस, तो अच्छे से मैं अभी नीचे नीचे क्लीन करके ऊपर उठाऊंगी। और ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर कमेंट में बताइएगा। आगे और भी mature skin पे eyebrow देखना चाहते कि नहीं ये भी कमेंट करके बताइएगा गाइस, मैं आप लोगों के लिए वीडियो बनाऊंगी। तो देखिए अभी मैं फ्रंट का उठा रही हूँ, जो भी एक्स्ट्रा दिख रहा है उसे उठा के मैं एक लाइन पे मिला रही हूँ, अच्छा लगता है ऐसे। तो और अभी मैं जहाँ बिंदी पहनते हैं वहाँ पे छोटा-छोटा है उसे भी क्लीन करूँगी। क्लीन करके हम फिर ऊपर की तरफ अब उठाएंगे। तो ऊपर की तरफ मैं अच्छे से एकदम जो भी एक्स्ट्रा दिख रहा है उसे मैं उठाऊंगी, ज़्यादा डीप नहीं जाना है, बस जो भी एक्स्ट्रा दिख रहा है उसे मैं क्लीन करूँगी और ऊपर क्लीन करके मैं फॉरहेड भी क्लीन कर दूँगी गाइस। I hope ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लग रहा है और प्लीज़ अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, ऐसे ही मत चले जाइएगा गाइस। आप लोगों का सपोर्ट मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो guys please please support my channel. आप लोगों की वजह से ही मेरा आज जितना भी सब्सक्राइबर है सिर्फ आप लोगों की वजह से। आगे भी इसी तरीके से मुझे सपोर्ट करते रहिए ताकि मैं और आगे बढ़ पाऊँ गाइस। आप लोगों को बस सब्सक्राइब ही करना है, कुछ भी नहीं और, और लाइक करना है गाइस। आप लोगों का सपोर्ट की वजह से मेरा जो भी आज बना है बस आप लोगों के वजह से ही है। आप लोग नहीं तो मैं भी नहीं, कुछ भी नहीं। सो प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट करिए गाइस। तो अभी मैं फोरहेड क्लीन कर रही हूँ, अच्छे से फोरहेड भी क्लीन कर दूँगी। फोरहेड में एक भी हेयर नहीं रखूँगी, अच्छे से शेप दे दूँगी। और देखिए मैंने क्लाइंट को अच्छे से पकड़ा दिया है नीचे की तरफ, ताकि मैं अच्छे से फोरहेड क्लीन कर पाऊँ और स्किन बिल्कुल भी ना कटे।
और गाइस इनका फेस मसाज भी हुआ था, उसका भी मैंने वीडियो किया है, बहुत ही जल्द उसका वीडियो भी मैं अपलोड करूँगी चैनल पे। तो गाइस इस वीडियो को आप बहुत ही ज़्यादा से ज़्यादा प्यार दीजिए ताकि मैं इनका मसाज वीडियो भी अपलोड कर पाऊँ। तो गाइस यहाँ पे मेरा फोरहेड क्लीन हो गया है। अभी मैं फिर से रीचेक कर रही हूँ और जो भी एक्स्ट्रा दिख रहा है गाइस उसे मैं क्लीन कर रही हूँ। ये मेरा आदत है, मैं लास्ट तक देखती रहती हूँ कि अनइवन है क्या और ठीक ठाक है क्या नहीं, तो ये मेरा आदत है गाइस। तो अभी मैं जो भी एक्स्ट्रा दिख रहा है उसे कॉमिंग करके मैं सीजर से कट कर रही हूँ। और यहाँ पे देखिए मेरा eyebrow डन हो गया है। और अभी मैं जितना भी एक्स्ट्रा है उसे ब्रश की हेल्प से क्लीन कर रही हूँ और मसाज करके दे रही हूँ। इनको eyebrow बहुत ही ज़्यादा पसंद आया था। और आप भी देखिए eyebrow का शेप कैसा आया है, आप लोगों को अच्छा लगा कि नहीं ज़रूर कमेंट में बताइएगा गाइस। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइस, तब तक के लिए बाय बाय।